आपने अपनी जान क्यों ली? इस पर सुशांत का जवाब था बदलाव। आपके फैंस को लगता है कि आपके साथ कुछ गलत हुआ था, आप उनसे क्या कहना चाहेंगे? इस सवाल के जवाब में आवाज ने फिर कहा, मैं भगवान से मिलना चाहता था, आप उनसे कहिएगा कि उसकी आत्मा ठीक है और स्वर्ग में है। सुशांत की मौत का रहस्य क्या है, हत्या या सुसाइड? इसी पर सारा पेज फंस गया है। लेकिन उनके फैंस रोज ऐसे नए तथ्य लेकर आते हैं जिससे ये साबित हो कि एक हत्या ही है। इसी कड़ी में सोशल मीडिया पर एक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट सामने आए हैं जिनका दावा है कि उन्होंने बाकायदा sushant singh की आत्मा से बात की है, उनकी मौत का राज पता करने की कोशिश की है। सबसे पहले जानते हैं कौन है स्टीव हफ। स्टीव हफ एक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट हैं जो पिछले 10 सालों से आत्माओं से बात करते आए हैं। आत्माओं से बात करने के लिए स्टीव ने एक डिवाइस भी तैयार की है जिसका नाम है स्पिरिट कम्युनिकेशन डिवाइस। स्टीव का कहना है कि इसी डिवाइस के जरिए वो उन आत्माओं की आवाज़ सुन सकते हैं जिससे वो बात करने के लिए बुलाते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या बात हुई sushant singh rajput और स्टीव हफ के बीच में। स्टीव पूछते हैं, आपकी मौत कैसे हुई, क्या आप तक रोशनी पहुंच रही है? इस सवाल के जवाब में अंग्रेजी में एक आवाज आई, यहाँ रोशनी है हफ, उनसे कहो मुझे रोशनी मिल गई है, रोशनी धीमी हो रही है, वो आपको देख रहे हैं। इसके बाद स्टीव पूछते हैं, आपने अपनी जान क्यों ली? इस पर सुशांत का जवाब था बदलाव। स्टीव आगे अपना सवाल जारी रखते हैं और पूछते हैं कि आपके फैंस को लगता है कि आपके साथ कुछ गलत हुआ था, आप उनसे क्या कहना चाहेंगे? इस सवाल के जवाब में आवाज ने फिर कहा, मैं भगवान से मिलना चाहता था, आप उनसे कहिएगा कि उसकी आत्मा ठीक है और स्वर्ग में है। बातचीत के कुछ खास अंश थे जहां सुशांत अपनी मौत की वजह भगवान से मिलना ही बता रहे हैं। आपको बता दें कि स्टीव हफ ने बताया कि उन्होंने ये पहला सेशन इसलिए किया जिससे कि वो देख सके कि उनके बुलाने पर सुशांत की आत्मा आती है या नहीं। स्टीव के मुताबिक सेशन के दौरान सुशांत की आत्मा आई और उनके बगल में खड़ी रही। स्टीव ने कहा कि सुशांत की आत्मा बहुत ही स्ट्रांग थी, उनसे बात करते वक्त उन्हें कई अलग अनुभव भी हुए। इसके साथ स्टीव ने बताया कि सुशांत की आत्मा के साथ दो और आत्मा आई थी, जिसमें से एक महिला की आत्मा थी और दूसरी एक पुरुष की। स्टीव हफ के इस सेशन का वीडियो देखने के बाद सुशांत के फैंस बहुत ही इमोशनल हैं। वो लगातार वीडियो पर कमेंट्स करके स्टीव से इस सेशन के दौरान उनसे की गई बात का पूरा ब्यौरा मांग रहे हैं, उनकी मौत से जुड़े और भी सवाल और जवाब जानना चाहते हैं। उन्होंने आगे कहा कि उन्हें सुशांत से और भी कई गहन सवाल पूछने हैं, इसलिए वो आगे एक और सेशन रखेंगे और उनके सारे फैंस का जवाब मांगेंगे।